Hello friends, welcome back to our YouTube channel electrical knowledge. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to calculate ISC short circuit current of transformer. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ट्रांसफार्मर जो होता है हमारा थ्री फेज ट्रांसफार्मर, उसका शॉर्ट सर्किट करंट किस प्रकार से निकाला जाता है उसके बारे में। तो चलिए बिना किसी विलंब के प्रारंभ करते हैं आज का यह वीडियो। तो सबसे पहले हम लोग जान लें कि मान लीजिए कि ट्रांसफार्मर का जो शॉर्ट सर्किट करंट निकालना है तो उसके लिए मेरे पास कुछ डेटा होना चाहिए। तो मान लीजिए मेरा एक ट्रांसफार्मर है, ये स्टार स्टार का ट्रांसफार्मर है, ठीक है। इसका जो एमवीए है वो है पचास एमवीए, ठीक है। पचास एमवीए का मतलब हुआ पचास हज़ार केवीए, ओके। अब इसका अगर हम लोग वोल्टेज रेशो देखें, इसका प्राइमरी वोल्टेज है 132 केवी और सेकेंडरी वोल्टेज है 33 केवी। और इस ट्रांसफार्मर का हमारा जो परसेंटेज इंपीडेंस है, परसेंटेज जेड, वो है 11.74%। तो ट्रांसफार्मर का शॉर्ट सर्किट करंट निकालने के लिए हमारे पास ट्रांसफार्मर रेश-, वोल्टेज रेशो ट्रांसफार्मर का, ट्रांसफार्मर का एमवीए और परसेंटेज जेड यानी इंपीडेंस ट्रांसफार्मर का पता रहना चाहिए। तो अब इसके ऊपर से हम लोग उसका शॉर्ट सर्किट करंट किस प्रकार से निकालेंगे। तो शॉर्ट सर्किट करंट निकालने के लिए हमारे पास एक फार्मूला है। तो वो फार्मूला क्या है, फार्मूला क्या है हमारे पास कि आईएससी माने short circuit current is equal to I secondary मतलब ट्रांसफार्मर का secondary current divided by percentage Z into hundred. तो ये हमारे पास क्या है, ये हो गया फॉर्मूला। अब हमको परसेंटेज जेड पता है, इस ट्रांसफार्मर का हमको सेकेंडरी करंट नहीं पता। तो हम लोग, अ, ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी करंट किस प्रकार निकालते हैं, इसके पहले का मैंने एक वीडियो बनाया है, आप लोग वो वीडियो भी जाके देख सकते हैं। वैसे भी मैं इसमें बता देता हूँ सेकेंडरी करंट निकालने का। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैं दूसरा पेन यूज़ कर लूँ। ये सेकेंडरी करंट का फॉर्मूला है आई सेकेंडरी बराबर, तो ट्रांसफार्मर का पहले हम लोग लिखेंगे केवीए, तो यहाँ पर कितना है पचास हज़ार KVA divided by root three, root three की मान क्या है one point seven three two into thirty three K V. तो यहाँ मैंने लिख दिया थर्टी थ्री, क्योंकि ये केवीए में है, ये भी के में है, तो के के कट हो जाएगा। तो इसका जो वैल्यू आएगी वो आता है वैल्यू आएगी वो आएगी 874.79। क्या आएगी? 874.79 एम्पियर। तो ये क्या हो गया हमारा आई सेकेंडरी, ठीक है। तो ये हमको ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी करंट मिल गया। तो अब इसके ऊपर से हमको क्या निकालना है, ट्रांसफार्मर का शॉर्ट सर्किट करंट। तो हम लोग क्या करेंगे, सेकेंडरी करंट हमारे पास है ये रहा, हमारे पास परसेंटेज ऑफ जेड है ये रहा, उस इन दोनों वैल्यू को क्या करना है, इस फॉर्मूले में पुट करना है और उसके ऊपर से शॉर्ट सर्किट करंट निकाल लेना है। तो ये मैंने लिखा I S C बराबर सेकेंडरी करंट है मेरा 874.79 डिवाइडेड बाय परसेंटेज जेड है 11.74, इसको मल्टीप्लाई कर दिया 100 से। तो इसकी वैल्यू क्या निकल के आएगी, तो इसकी वैल्यू आएगी निकल के, आप लोग यदि कैलकुलेटर में देख रहे होंगे तो वो आप लोग देख सकते हैं कि 874.79 मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइडेड बाय 11.74, तो इसकी वैल्यू आती है हमारी 7451.36। क्या आया, 7451.36। ये किसमें वैल्यू, एम्पियर में, ठीक है। ये हो गया I S C. अगर इसको हम लोग 3 डिजिट अंदर करें तो इसकी वैल्यू हो जाएगी I S C बराबर 7.45 किलो एम्पियर। तो ये क्या हुआ, ये हो गया ट्रांसफार्मर का शॉर्ट सर्किट करंट कितना होगा, वो होगा I S C बराबर 7.45 किलो एम्पियर। तो, तो फ्रेंड्स, इस प्रकार हम लोगों ने आज के इस वीडियो में जाना कि ट्रांसफार्मर का जो शॉर्ट सर्किट करंट होता है वो किस प्रकार से निकाला जाता है उसके बारे में।
तो यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अच्छी नई जानकारी के साथ। Thanks for watching. जय हिंद।